आज वो जाबास बाहर आ रहा है और उसके बाराने की खुशी में हम लोगों ने ये भव्य समार हो आयुजित दिया है अब दुनिया इधर की उधर हो जाए कोई भी लड़ता है कटता है मरता है तो मरता रहे लेकिन भांजे तू अपना मूँ बंद रखना कुछ भी देखा तो उसे अंदेखा करके निकल जाने का इसे लिए तेरे लिए स्पेशल चश्मा काला इसे लेकिंसे सब कुछ नजा आ आप देखते रहे हैं इमीडेटली मैं रिटन जाने की तैयारी करता हूं अरे बाब रे तुझे सिकाते सिकाते मैं पागल हो जाओंगा चल घर चल एक मिनिट इस बार जब मैं बाहार निकला तो इतनी सारी स्पेशल तेयारी क्यों और ही मेरी समझ में नहीं आ रहा है तुम देखो अगर इस उम्पर को तुमने ऐसे गवा दिया तो इसकी तरह आवारापन में पूरी जिन्दगी बरवाद कर लोगे कुछ समझ रहे हो क्यों कि अहां कि अरे बीटा आया है तो खुशोंनी के बजाए मां के चीरे परिंडा गुस्ता बदमाश कहीं का मां कूछूमि नहीं सकता ठीक है जाने दो चल चल बातरूम में अरे मा आइस्ता आइस्ता जमूं बंद करके चुपचा बैठारे कितने दिन अंदर रहकर आया है पता नहीं नहाता भी होगा या खाता पिता भी होगा इतना बड़ा हो गया है लेकिन आकल नहीं आई अब तब जल्दी करो मा अगों में तेल जा रहा है सर पर तेल लगाया है कमसे कम आदे घंटे तक तो रहने दे उसके बार तुना लेना पागल गई का जल्दी करो देर हो रही है ज्यादा बोल मत जल्दी से तयार हो जा और हाँ शकुंतला कॉलेज चली गई क्या यह इस तरह छुप छुप कर क्यों देख रही है छुप कर नहीं देख रही है उसकी शादी पक्की हो गई है इसलिए वो शर्मा रही है पहारा जल्दी शादी कर रही है दुनिया को पता सल गया और मुझे शर्मा भाईया अब बहाना छड़ो मेरी बहरा ज़रा गुम एक बार मैं तुम्हें चीब हरकर देख तो लूँ यह पगली शादी के लाइक हो गई है बेटा यह 18 साल की हो चुकी है मेरी गुड़िया इतने बड़ी हो गए और मुझे पता नहीं चला भाईया मुझे बात घब्रहाट हो रही है शादी के बाद मैं लंडन चली जाओंगी और आप सब लोग यहां जी हाँ जी हाँ शादी के पहले सभी लड़किया आसा कहती है और शादी इसके बाद पिर कह हैं यह तो अठी बात है मैंने तो यह शोचा था मा कि आपके पटी डेव किसी सरकारी स्कूल के मैथमेडिक्स के टीचर से इसके शादी करवा देंगे तो अपनी पिता के बारे में कैसी बाते कर रहा है जाने दो वह समझदार होते तो बात कुछ और होती लाओ दो मैं जब एक गिलास पानी देदो देखो मैं इसको पढ़ा लिखा के मेरी तरह कुर्सी पे बेठाना चाहता था लेकिन उसे उसकी आवारा गर्दी और जेल की हवाएं ज्यादा पसंद है तो कोई क्या कर सकता है येलो पानला जरा अभी देता हूं भाई येलो शंकर तुम्हारे कार्बूरेटर ठीक करने के बाद पर लीटर का एवरेज तो ठीक हो गया है लेकिन पेक अप नहीं मिल रहा है यार एक्सलेटर देख पैनला हां यह लो थैंक यू शंकर हम इतने लोग आए हैं यह सालो तुम लोगों में इतनी हिम्मत आगई के मेरे खिलाब इस निलामी में हिस्सा लेने आगए चल चल निकलने चल चल उड़के मत देखना चला निकला या से ओफिसर अवेली खरीद देखले कोई नहीं ऐसा मत समझना इस फाइल में मेरा नाम लिखो और खेल खत्म करदो चलो बंद करो से अरे निलामी हो गई क्या या पी डेट आगे बढ़ा दी और से देख लो अवेली मेरे नाम हो गई है लोगों को डरा कर कबजा कर लिया है इससे पहले मेरा नाम लिखो सर जो बै एक बार जेल की हवा खाके ची नहीं भरा गया तो बारा जाने का इरादा है तेरा तुम्हारे आने की स्पीड देखकर लग गया था कि तुम यही डायलॉग मारो गया तेरा यहाथ बढ़ गया ना तो तेरा यहाथ चाम के लाएक नहीं रहें कि रुक जाओ तुम अपने आदमियों को लेकर फॉरा नहीं से चले जाओ वरुना में पुलिस को बुलाना पड़ेगा यह महान हस्ती कौन है जानते हो हमारे देश की गरीब और नात बच्चों के लिए बढ़ाई लिखाई के लिए अलग-अलग शहरों में यहां तक की विदेश में भी विवेकानन्द विद्या आश्रम विवेकानन्द विद्या ले स्थापित करने वाले ही महान हस्ती है आज कि अपनी जन्म दिन की अवसर पर हमारे आश्रम में पधारे हैं हमारे लिए गर्व की बात है ये पचास लाग कर चेक है अडवांस इस आश्रम का पूरा खर्चा मैं ही चलाओंगा हमें अभी तक तो बच्छों का सुख नहीं मिला है भगवान जाने क्यों हमारे साथ इस तर पर वाला ही जाने है झाला हमें ढॉग झाला है झाला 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 है पर रच्छों की बात है झाला है झाल झाल क्या कह रहे हो पुर्षण कर दे आपके भाई का हाथ तोड़ दिया मेरम हलो कमिश्टर पुर्षण के वी निया मेरम प्रणारप प्रणार रिर्षण को प्राइड प्रूल रहे होलोंगे दिया थांतरो प्राइड हो बादे तो बादेड अगया अरे बैचारी गूंगी है याँ अच्छा गाड़ी ठीक करने है तो आपको घर चाहिए यह सामानुतार के घर में रखना है हाँ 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 कि इसे का रखना है मैडम यह आपके कौन है मैडम त्वारक पत्य है इसका मतलब उन्हों ने तुम से सचने शादी किये कि इतनों की सचने शादी हो गए यार कहरा था मैं जेल में हो जेल में हमको कहके उल्लू बना तरह और हम सब उल्लू बना गया अब हमारे हाथों कुछ होने वाला शक्राइब कौन सा जूट इतना शरीब मत बनो यार हमें ये सोचकार इश्यार मा रही है कि तू हम लोगों का दोस्त है तेरे कहने का मतलब क्या है एक गोंगी लड़की को अपने प्यार के जाल में फसा कर शादी करके अनात की तरह भटकने के लिए उसे छोड़ दिया और आप पूछ रहे हो कि क्या मतलब है कहां कहां इंसाफ है ये क्या का मैंने शादी किया आप बेटा देख सामने वह फोटो देख मेरे प्यारे दोस्तो आज मैं आपको फ्यार के बारे में बतानी जा रही हूँ और मैं हूँ आप लोगों की होस्त और मेरा नाम है नैना रोमियो जुलियेत लैला मजडू इन लोगों में प्यार करके इतिहास रचा है लेकिन आज आप लोगों के दिल से यह भावनाएं ख कि आप लोगों को बताने के लिए मैं यहां पर हूं आगे कौन हो तुम्हारी नैना क्या कहा मेरी नैना कब से हां तेरे घर में फोटो किसका है हमारा है जी ऐसे नाराज क्यों हो रहे हो तुम ऐसे क्यों बहें कर रहे हो शादी करके मुझे भूल गया देखाना माया प्यार कितना सच्छा तुम हो कोन है मैं जानती हूं तुम्हारी यादाश्त को कौन सी यादाश्त अंध्या तुम्हारी यादाश्ट गई होई है वाइजग जिल में जानना चाहते हो तुम बताती हूं कि यहां वोईजाग जेल में मैं खैदियों का इंटर्वी लेने गई थी और वहीं पर मैं तुम से मिली वहीं मुलाकात प्यार में बदल गई मैं मन ही मन एक अलग संसार बसाने का सपना देखने लगी उसके बाद हम दोनों अकसर एक दुरसे से मिलने लगे हमारे दिल का ये प्यार का पौधा बहुत जल्दी व्रिक्ष बन गया और हमने भगवान को साक्षी मान कर शादी कर ले मैं प्यार में पंची बन गई थी हम दोनों प्यार के तराने गा रहे थे वहां का दृष्य देखकर हम दोनों एक दूसरे के प्यार में मदमस्त हो गए थे और तब ही तुम्हारा पैर फिसला और तुम गिर पड़े तुम्हारे सर पे चोट लगी और तुम्हारी याददाश्ट चली गई टॉक्टर ने कहा तुम्हारी यादश्ट वापिस लौटने में कम से कम दो से तीन साल लग जाएंगे तुम तो मुझे पूरी तरह भूली ही गए थे और फिर एक दिन तुम मुझे वहां केला चोड़कर चले गए चले गए तो क्या हुआ हमारा प्यार जो सच्छा था इस तुम्हारी यादश्ट वापिस लाने के लिए मैंने उसे हरीद्वार में गंगा नदी में छोड़ दिया कि मेरे दोस्तों के सामने तुमने गुंगी होने की एक्टिंग की थी वह क्योंकि शुक्रवार को मेरा मौनवरत रहता है वह किसलिए तुम्हारी चोड़की वज़े से तुम्हारा दिल से दिमाग का कनेक्शन कट हो चुका है उसे जोड़ने के लिए मेरे दिमाग का कनेक् क्या कहा अंकल आपकी लाडले शेर ने तुमने ऐसा चक्कर चलाया कि उसका दिवागी काम करना बंद हो गया कल तक तो मैं किसी तरह उनकी यादों के सहारे जीती रही अब आगे की जिन्दगी उनके साथ रहे कर चीना चाहती हूं देखो बेटा तुम्हें बहुत अच्छा काम कर रही हो तुम्हारे जरिये सुधर गया तो मुझे बहुत खुशी होगी अब गया कि अधर तक क्या है श क्या किसलिए तेरी शादी करवानी है इसलिए देख इस मामले ने मेरा दिमाग पहले से खराब कर रख है इसलिए तुई जाकर शादी कर ले चलता है यह मजाग करेगा चट एक शंकर मुझे दुबारा हाथ मत लगाना यहां बहुत बढ़ा दोप है क्या हां बता बता ना नहीं शंकर शुप जाओ हम लोग जा रहे हैं अब चुप चाप निकल ले डेख लुका दुझा शंकर निकल ले बोला कि शाप बुला रहे तो बोला कि नहीं जाओंगा मैं पकड़ कर लाने की कोशिश की तो बोलने लगा शाब अपनी बहन से मेरी शादी करवाना है क्या उसका दिमाग बहुत खराब हो गया है सर आपकी बहुत बेश्थी किया सर उसने उसे उठा कर चार दिन के लिए अंदर कर दें तो उसका दिमाग ठिकाने आ जाएगा सर सर वो ब्लू-ड्रेस वाली लड़की जो है ना वो उसकी बहन है सर कि अग्यार मैं चलती है लेठ हो रहा है कि तुम्हें पुलिस टेशन चलना है कौन है आप नहीं चाहरे है मुझे चोड़ो मुझे जलो बताता हूं अरे चोड़ो भी नहीं कहां जल बैठ मारी में अब देखता हूं कैसे नहीं आएगा पिता जी तुम्हें यहां किसले लाए गया है पुझे नहीं पेता पिता जी इंस्पेक्टर देखें इंस्पेक्टर आपको वह गुंडा चाहिए था तो पुलिस टेशन में आप इसको उठाके क्यों लेके आए हैं यह कौन सा तरीका है क्या यह इंसाफ है स्कूल में बच्चे गलती करते हैं तो आप क्या करते हैं उनके माबाप को बुलवाते हैं ना मैंने भी तो यह ही किया है देखिए तो धना अध्यापक रह चुकाओ वो भी स्टेट गवर्मेंट द्वारा मेरी कुछ इज़त है आपने यह ठीक नहीं किया तुम्हारी इज़त से मुझे क्या लेना देना देखो जहां तक मैं जानता हूं वो गुंडा तेरा बेटा है और यह लड़की तेरी बेटी है तुम दोनों यहां रहोगी तो वो जरूर आएगा बाहर जाके बैठ जाओ देखो मैं यह क्या रहाओ पेटीट जाना फिताओ जीट नए यह चो पोजा शंकर तो तुम हो वो गुंडे शंकर अगर तुम शेर हो तो मैं पुलिस का टाइगर हूं शेर किसी की जूठ नहीं खाता वो खुद शिकार करता है पताजी भाईया पताजी पले लोके लोकी एहाओ पढ़ता जड़! नुदिए लेता के लगार, जटादा! हुँए! तार पभाया? हुआ है इसे खाना पानी कुछ मत देना पता नहीं क्या समझते आपने आपको इंस्पेक्टर हां तुम्हें उसके साथ जो भी करना करो दोबारा मेरी बच्ची को उठा के मत लेके आना इसने आपके लड़के के हाथ में कमपस सुभो दिया था इसलिए मैं इसके कोई तरफदारी नहीं करूगा इसको जो सजा देनी आप इससे सजा दे सकते हैं ले जाइए इसे आए वकिल साब एक यह भी बाप है वामा जी मैं यह अंदर है मैं हूँ ना बिटा मैं हूँ तुम जा जा तो आए सरा आए तुम्हें कोई और काम नहीं है क्या बाप रे नमस्ते शाहर नमस्ते हैं हुआ हाह कौन हो तुम शंकर का मामा हूं आ तो दिखाइए इनको शंकर मैंने जितनी तुम्हारी फिटाई किये तुम्हारी बॉडी के कुछ पुर्जे तो ठीले होई गए होंगे अब ठीक से चलने के लिए तुम्हें तीन-चार हफ्दे तो लगेंगे ही यह रख लो रख लो चलने में आसानी होगी हुँ आए आगे आज़ा बांचे बाकी का मैं देख लोंगा आज़ा हाहाहाहाहाहाहाहाहाहा यह जहाना यह वकेल साहब हां बोलिये मेरा यह घर हां मेरी चार भीगा जमीन और मेरा बैंक बैलेंस और उसब मेरी बेटी शकुंतला के नाम पर कर दीजिए ठीक है क्यों जी हमारा एक बेटा भी है यह बात अब भूल गए क्या वो तुम्हारा बेटा हो सकता है मेरा नहीं ऐसी आउलाग मान मर्यादा का कोई खैयाल नहीं हो ऐसे मवाली को कुछ नहीं मिलेगा उसे देना है तो तुम अपने गहने दे सकती हो जो तुम दहेज में अपने साथ माईके से लेकि आई थी लेकिन मेरी मेहनत की बनाई हुए प्रॉपटी को जिसे मैं चाहूंगा उसी को दूँगा को अब कि इस फेचले में रती बर में इनसाफ नहीं है और वो जो कर रहा है वो तुम्हारी नजर में सही करकी इजदबार निलाम कर रहा है वो मैं फिर कहता हूं वो मेरा बेटा है इन नहीं अब अपना काम कीजिए वकेल साब आप अब दुनिया में कहीं नहीं देखा आपका जो दिल करें वो कीजिए लेकिन भगवान के नजर में इनसाफ नहीं है अब प्रके अब है कि लगे रहो लगे रहो यहीं मॉक्ता है अच्छा आज बात क्या है खाना मगवाया है इतने सारे टेस्ट वैसे अज मसाज भी हो गई मसाज करते गए करते गए करते गए ऐसा लग रहा था जैसे लड़की मसाज कर रही हो तो तुम लोगों किया ठीट बढ़के खाना खाला वह जर मतना थे तब हमने देखा कि वो तुम्हारी मसाज कर रही थी जाओ देखो ने यह लोग भी ना वैसे गलत भी नहीं है क्वारी मसाज कर दो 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 कि अारी मुड़ भी ना वारी मत अवारी में है क्यों रे मेरे हाथों इतनी मार खाने के बाद भी तेरी अकड नहीं गई क्या मेरी ताकत अभी तुने देखी का है मेरे गिरेबान में हाथ डालने वालों को तुरंट जवाब देता हो उस दिन नहीं दे पाया जहाता तो तुम्हें भी तुरंट जवाब दे देता लेकिन मेरी बेहन और मेरा बाप वहाँ पर थे तुने मेरी बेहन के साथ बता में जिकी तो क्या तुम्हें मारेगा आसकॉल मैं तुझे जढ तुम्हें जपrikी तुम्हें वहाँ सोफेरे nour़ में देखके बेह कुब तुम्हें अबड में ही तुम्हें अब बड़ कि वरिवब उसेक है प्रॉट कर दो चील होगा कर जो मंघए कर दो में पहते पालेगा तुम यह गलत कर रहे हो तुम ने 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 पुदि इसकी वर्दी पैन के तुने दो-चार भूसे मार लिये तो तो तुम्हें क्या लगा हां मेरी बॉडी मेकनिक की बॉडी है अपनी बॉडी रिपेर करवा लेना ठीक है उसका गुरूर तोड़ने के लिए तुम्हें भीजा था नमेने उपर से खुदी पिटकर तुम्हें आ गए नामर्द हो तुम्हें सस्नामी है बड़ा इंकाउंटर स्पेशलिस्ट मेडाम मेरी सर्विस में आज के पहले कभी ऐसा करता है अब दिखाने विखाने की कोई जरूवत नहीं सीधा उसका एंकाउंटर कर दो एंकाउंटर करना इतना आसान नहीं है किसी बड़े क्राइम के बाद पुलिस कमिश्नर की ओडर की जरूवत परती है ओडर ही चाहिए ना दिलवा दूँगी कमिश्नर तुमसे उसकी पूछेंगे तो तुम क्या जवाब दोगी सबने देखा उसने मुझे भरे बाजार में पीटा है ऐसे मैं अगर मैं उसका एंकाउंटर करूंगा तो मेरी नौकरी तो जाएगी ही इसकी तरह मुझे भी वॉच्च मैनी करनी पड़ेगी तो बताओ फिर उसे कैसे मारोगे मेरी बेटी शकुंतला बीएसी गोल्ड मैडलेस्ट है आप पूरी यूनिवर्सिटी में नमबर वन आई है और ग्रैस्ती में वी मास्टर के बज्चे हैं तो पढ़ायली खायतों करेंगे अपका लड़का क्या करता है वो वो आबे अब यह टू विलर सर्विस का गैरेज है इसका बहुत अची बात है आपका इजद्दार परिवार है इसलिए ये रिष्टा मलजूर है देखिए भाई साब मैं एक स्कूल का रेटाइड हैड मस्टर हूं मेरी हैसियस से जो भी होगा मैं करूंगा शादी में लें देन में अगर कोई बात होतों में कमी नहीं छोड़ू का ये क्या कह रहे हैं भाई साब हम दहेज के सक्त खिलाफ हैं आपकी देवी जैसी बेटी हमारे घर की बहु बनकर आ रही है यहीं बहुत है क्या बात है आपका बेटा कुछ नहीं कह रहा है मेरी बहन मेरी जान है इसे हमेशा खुश्रकना बस यह हमारी बंती है चलिए रस्म पूरी कीजिए हवानी शास्त्री के साथ नारायन स्वामी की सुपुत्री शकुन्तला का वैशाक मास के दश्मी के दिन शुक्रवार को ब वो मैं प्रिंट करवा के आपको भीजवा दूँगा अपनी खुद की प्रैस होते हुए बाहर काड को शपवाएंगे अच्छी बात है जैसी आपकी मर्जी अपने पसंद के हिसाब से प्रिंट करवा के भीजवा दीजेगा जी बिल्कुल मुझ पे छोड़ दीजे इंस्पेक्टर वहीं रुख जाईए क्या चाहिए आपके जा जाओ अपने बेटे को बाहर बुला आपको तब भी कहा था अगर आप उसे पुलिस टिशन ले जाना चाहते तो आप लेके जाईए लेकिन हमें परिशान मत करिए हमारे साब से भाहस कर रहे हो तुम है इस ऐसे बां चुठ टिशक्टर साथ मेरी बायसियो है चाहिए तुम अपडरे करेंद मेरी बाहँ परता मेरित है तुमें अज्प höher निखाल जेजाजी जेजाजी निकल अटो निकल अधो लेजाव इससे लेजाओ चल बहार निकल ले जाईये इससे कि कि ये रोक लुजे जी जह ये उसे और रे उसा पिल जाने अंदर चलो अंदर चलो उसे बुल जाओ ने बच्ची को इसी च्टी से मारते है न Representativesit इसे चड़ी से मारते हैं नाप, नहीं रहेगे चुर्दों की नाप, यह तुमने क्या किया मेरी चड़ी के साथ, जब से मैं आपसे शादी करके आई हूँ, तब से दुख ही जेलती आ रही हूँ, मेरे बच्ची के साथ, आप हमेशा जानवर की तरह से लुक करते हैं, उस जै कड़की क कै लुक से लुविः किया जान लाद इसे बान सभसे खु़ कर भादफ, इसा खस डिसे खियान हुवे से लुक अलंविः वो करते का विसे लुक। व़ियो बफक्ते हैं लित्तों के लुक्तों कैंश्य बहे बहें क्गिए लिततीikte आग अगे लुकम काती हूँ स उस दिन तो तु मेरे हाथों से बच गया था लेकर नहीं बच्छे नहीं ख़ड़ूगा कर रहा है यहां पर क्या कर रहा है मैं केस की इंक्वारी कर रहा हूं सर ऐसा इसने क्या किया है क्या खलत किया है देखिए आप शांत रहिए सुनिये उसको खोलिए मैंने कहा है ना इसको खोलिए आप भी की बीबी का कहने पा हमने दूसरी जगह से यहां पे ट्रांस्वर किया और आप कह रहे हैं कि आपको इससे प्रॉब्लम हो रही है ऐसा क्यों इस बार तुम्हें बार निंग दे रहां पांडे आगे से इसने ऐसी हरकत की तो इससे टिसमिस कर देजएगा मैं सीम से बा जड़ा देख इस खोन को इसका हिसाब तुझे दे नहीं होगा और वो मैं लेकर रहूंगा असली शेर खुद शिकार करता है सही समय पराकर शंकर को छुड़वा कर आपने बहुत बड़ा ऐसार किया है साहब यह ऐसार में कभी नहीं भूलूँगा यह आपके ऐसी बाते कर रहे हैं वो मेरे लिए बच्चे जैसा है शंकर जो कुछवाव से भोल जाओ आगे से तुम सुधर जाओ यहीं मेरी इक्षा है मैं तुम्हारे साथ दूंगा अब तुम यहां मत रहो तुम्हारी नौकरी कहीं बाहर लगवा दूंगा तुम्हें कभी किसी चीज की ज़र्वत बड़ी तो मुझे इस नंबर पर फोन कर लेना मैं तुम्हारे साथ हूँ अच्छा चलता हूँ ठीक है शंकर अब तुम सिधा घर जाओ क्यों क्या हुआ यह सब बेकार के सवाल मत करो शंकर सिधा यहां से घर जाओ पहले यह बता हुआ क्या है अब कुछ वना बागी है गया तेरे पिता और उसे डूब मरने को कहा फूटभूट करो रही है इसे लें कहा रहा हुए तुम सिदा घर आछे जाओ ची अ कि अ बहुत हां यह पापा ने और को मारा भाइब हुर मारे को मारा का मत कि इन हातों से मारा ना इन हातों से मेरी मां को मारा ना इन हातों से जो परात उठाया वो मारा उन्होंने तुब्रस चोड़ूगा नहीं चोड़ दो जो मुझे मार देते लेकिंट नवीभी किसी से आध कर्मात नहीं कि हमेशा मारा है कि एभी पर मुझे से तुब्रस में हुआ पूर्णे मा यह सब क्या है वह आपने उसे उस दिन मारा था ना इसलिए अब तक वह बाहर आवारा गरती करता था अब घर में भी दादागरी शुरू कर दी एक जवान बेटे को इतने सारे लोगों के सामने इस तरह से नहीं मारना चाहिए था जरा भी रहम नहीं आया आपको इसलिए उसने गुसे में आकर यह सब किया उसका मतलब मैं गलत हूं बच्पन से लेकर आज तक आपने कभी भी उसे सीने से लगा कर वो क्या चाहता है आपन बच्पन से लेकर जवानी तक उसे पाल पोस्ट कर बढ़ा करने का उसने इनाम दिया है अब मैं जब तक जिंदा रहूँगा मैं ऐसे ही भटे कपड़े पहन के घुंता रहूँगा नहीं जी दुनिया वाले देखेंगी तो क्या समझेंगे अंदर दूसरा है मैं देटी देखो पूर्णी मा उसने सिर्फ मेरे शर्ट के बाजू नहीं काटे मेरे हाथ भी काट दिये हैं बेटा पैदा होने के बाद दुनिया कहती है कि जरूर आपने कोई पूर्णी किया होगा कि आपके बेटा पैदा हुआ है और तो और उसे लड़किया देने के लिए लोग आगे पीछे दौरते हैं लेकिन तुम्हारे बेटे को देखकर मैं अपने आपको कोशता हूं कि मैंने ऐसा कौन सा पाप किया था कि यह पैदा हुआ है सच में जरू कोई पाप किया है मैंने बेटे के जन्म के लिए पूजा पाठ और उपवास क्या-क्या नहीं किया मैंने लेकिन भगवान में मुझे पर नहीं दिया शाप दिया है शाप है यह शाप पिला है मुझे कि अधिया नमस्कार कि शादी के काट चप गए तो लेके आया नमस्ते भाई साब नमस्ते बैठिये लीजिए देखिए शादी की तारीख खाके बढ़ाने के बारे में हम सोच रहे हैं मैं डारेक्ट मुद्दे पे आ जाता हूँ आप से ये आपकी बेटी से हमें किसी बात पर कोई शिकायत नहीं है लेकिन हमने सुना ही कि आपका बेटा बार बार पुलिस स्टेशन जेल आता जाता रहता है देखे भाई साब मैं एक असिस्टेंट कलेक्टर के पोस्ट पर हूँ पुलिस स्टेशन में दस लोग मुझे सल्यूट करते हैं आपके लड़के को पुलिस वाले उठाने के लिए बार बार आपके घर में आते हैं शादी के बाद वो इस घर में नहीं आएंगे इसकी क्या गारंटी है इसलिए इस रिष्टे को यहीं खत्म किया जाया ऐसा मैं सोच रहा हूँ मेरे बेटे से इसका कोई लेना देना नहीं है मेरी बेटी को आप इससे मत जोड़े भाई साब मैं हाद जोड़ के आपसे विंती करता हूँ आपके लड़के को देखने के बाद मेरी बेटी ने उसी के साथ जीने के सपने देखे हैं उसके सपनों को तोड़ी हैं मत भाई साब अगर ऐसा हो गया तो उसका दिल तूट जाएगा मैं आपसे इस तरह की बाते कर रहा हूं इसलिए मुझे माप पीजिएगा सिर्फ आपके बेटे की बज़े से ही ये रिष्टा तूट रहा है परना इस तरह का रिष्टा कोई भी कहीं ठुकराता है क्या आप अपनी लड़की के लिए रिष्टा कहीं और ढूंदीजे वही अच्छा रहेगा क्या आपके लिए रहेगा क्या आपके लिए क्या क्या आपके लिए रहेगा क्या है क्या है जहां ही या आपो हिस्टा मयो भवास्तान वोर्टे तदातना नारायन शास्त्री शाम नारायन शास्त्री स्ट्रूर्ट शंकर कि अधो का मधुरा माया का से कांचिया पंदिगा पूरी द्वारव सीचेवा सब्ते दे मौक्षदायका अहन का जिंग विश्या मी तत्रई बने वसाम यहो कि इन्होंने वहाद क्या किया पता है कि मेरे के नाम पर कालिक बोर्ट कर वहां पर नाला अधिया को पूछे को नालायक नहीं तो और क्या कहेंगे जब तक तुम जिंदा हो तब तक मेरी बच्ची के हाथ पीले नहीं हो सकते हैं वहां क्या हुआ कुछ पता है लड़के वालोंने कहा कि उन्हें इस नालैक के वज़े से रिष्टा-मनजूर दिए बार-बार तुम्हारे घर में पुलिस आती है और उसकी वज़े तुम्हारा ये बेटाई ये तुम चानती हो कल हमारे घर में पुलिस आए या ना आए इस क्रिमिनल के रहते तो हमारे घर में ज़रूर आएगी तब तुम क्या करोगी ठीक यही बात उन्होंने भी कही इसकी इसकी वज़े से यह रिष्टा तूटा इसलिए मेरा लड़का मर गया यही बात सोच के आज मैंने इसका अगर अगर दुनिया पूछती है कि शादी क्यों नहीं हुई तो मैं हिम्मत से कह दूँगा मेरे घर में मेरा लाड़का मर गया उसका शोट चल रहा है इसलिए शादी नहीं हुई सुनिया मास्टर जी जब मा छोटा था अपना मझे जबरदस्ती चेह में बेजवाये था उसे दिन आपका बेटा शंकर मर गया था मैं मर गया यह मान कर आपने मेरा पिंड़ दान कर दिया लेकिन जिस दिन आप मरेंगे और आपके चेता को आग लगाने की जरुत होगी वो काम आपका यह बेटा ही करेगा यह नालायक यह मिठी मैं अपने साथ ले जा रहा हूं कि मेरे चिता को आग देने के लिए तो जिन्दा का मचेगा तुझे आज नहीं तो कल कोई घुंडा रोड़ पे रहमी से मार के फेक देगा या पुलिस वाले तुझे एंकाउंटर में मार देंगे वो दिन देखने के बाद ही मैं हमारूब सब्सक्राइब जोदें सब्सक्राइब पिताजी आ लगुरें पता चल बता जवाब दे मैंने कहा जवाब दे आ नहीं तू बताएगा A plus B into A minus B equals to A plus B A square minus A square minus B square is equals to equals to B star equals to Spanner नहीं है आवरा जर्दी चल रही है जाटाफ बता चल बता तुझे अलजेब्र क्यों सवन में नहीं आ रही है पता है क्योंकि तू पड़ नहीं रहा है बिल्कुल मन नहीं तेरा जबकि वो प्रकाश हवलदार का लड़का हमेशा अवाल आता है तुझे बिल्कुल अकल नहीं है पेवकू दूपमार बेश्रम यह क्या जीजा जी क्यों आप बच्चे का दिल तोड रहे हैं मैट्स में इसके कितने माक्स आएं कुछ पता है बताओ तुम कितने माक्स आएं तुमारे पास उने बरके पास हो गया काफी है ना काफी नहीं है इसके मैट्स में सौ में से सौ माक्स आने चाहिए थे वही जरूरी है पढ़ने वाला बच्चा मैट्स में सौ में से सौ नहीं लाएगा तो यह सारी दुनिया डूप जाएगी क्या दुनिया डूप जाएगी यह नही उसकी जिन्दगी जीरो है इस तरह के रेडियो ठीक करने से कोई काम्याब नहीं होता है कल को अगर यह फेल हो गया तो ऐसे रेडियो पे गाने सुनता फिरेगा बढ़ाया रेडियो ठीक कर रहे बच्चो सुनो मैं हूँ तुम्हारा प्रिंसिपल शास्त्री धर्ती का जनम हमारा जनम होता है अरी शास्त्री जा रहे है कि बॉर्णिंग बैट जाओ कि बोड़ पे किस ने लिखा मुझे नहीं पता मैं आखरी बार पूछ रहा हूं यह किस ने लिखा नहीं पता सर मैंने लिखा है जर है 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 मिली अटनलुन में इस नादा प्रग्राइव अधिया की अनले कि आ साथ वार्य अधिया प्रग्रण कृशाए किसने बनाया है दृपकि क्या तुमने चोटी से उम्रों में तुमने इतना अच्छा दिमाप पाया फूचर में क्या बंदे सब्सक्राइब चाहता हों आच्छा ये रखो मेरी अदिशनstawे ये ये हमारे हैट्षर शास्त्री जी का चूर्प से में शार्रीजी कि यह मेरी बेज़ती करने के लिए तुने आपकी बेज़ती कराने के लिए नहीं तो फेर स्कूल में काम आएगा इसलिए स्कूल में काम आएगा यह सोचने वाला तू कौन है यह पकड़ इसे नहीं नहीं पिता जी रुक जाहिए रुक जाहिए पिता जी नहीं अंकल रोकिये ना अपने पुलाया सर अहां नारायन शास्त्री जी मुझे लगता है कि आप मैट्स साइंस विज्ञान में बहुत ही निपोर्ण है आपके बेटे ने एक अद्भुत चीज का इजाद किया है आप उसे घलत समझ बैठे उसे आप आगे बढ़ाएए उसे प्रुचाहन दीजिए वो मेरा बेटा है और उसे क्या सिखाना है वो मैं जानता हूं मुझे मत बताईया अगर पसंद नहीं है तो मैं ये स्कूल छोड़के जा सकता हूं आपके बात करने का तरीका स्कूल के बड़े अधिकारी और पच्चों के साथ बदसलुकी करने की घलती की सजा मैं दे सकता हूं आपकी सिद मुझे मजबूर कर रही है इस स्कूल का मैं हेड मास्टर हूँ मुझे भी कहने का पूरा हक है इससे पहले कि आप मेरे खिलाफ को यह देखिए, स्कूल में काम आने वाले जोमेटरी बॉक्स के अंदर, स्कूल ड्राइवर और यह प्लैयर है, वज़रा यह देखिए, देखिए आप, यह उसकी स्टडी टिबल है, और यह उसका लिविंग रूम है, सर, उसका मन जिस काम में लगता है, जो ना उसी के लिए प्रोसाहत किया जाए, बिल्कुल नहीं, मैं एक मैट्स का टीचर हूँ, और मैं चाहता हूँ कि वो भी मैट्स का टीचर ही बने, तुम उसके क्लास टीचर हो ना, तो उसकी मैट्स में कितनी पसेंटेज आईए ज़रा कर सकता हूँ, तुम्हें करना ही पड़ेगा, मैं यह बात एक मास्टर होने के हैसे से नहीं कह रहा हूँ, उसे सबक सिखाने के लिए कह रहा हूँ, अपने से छोटी उम्र के बच्चों के साथ वो फेल होकर जब बैठे गया, तभी उसे समझ में आएगा, तभी जाकर वो म सबस्ता था कि मेरे पिताजी उसे नवरत करते हैं, आज मता जला, सब नवरत करते हैं, नहीं बेटा, फाड़ना मत, फाड़ना मत बेटा, एक बात याद रखना सार, आप मेरे साथ अन्या करके आपने एक विद्यारती का भविष्च बिगार दिया, तुमारे बेटे के हाथ में कमपस का काटा घुप कर ये भाग गया था, आज से ये मेरी आुलाद नहीं है, इसका जो करना है वो करो, विवान में लेकर इसकी घुप बिटाई करो, शरकर बिटाई, ज्यादा सोचो मत बिटाई, तुम्हें देखकर मेरा दिल बहुत रोता है बिटाई, तुम्हारे उनर को तुमसे कोई नहीं चीन सकता, तुम्हारों कोई साथ नहीं दे रहा है, ये सोचकर अपना दिल बिल कोई छोटा मत करो, बेटा, जब सब ठीक हो जाएगा, बेटा तेरा मामा बोल गहाँ, तो आप चाहिए, बेटा तु अपने मामा की बात निमाने का चल ला, चल, अज़़़़़़़़़़़़़़ सर, नमसकर सर, एक बार कह दिया है, कि हमारे बीच कोई रिष्टा नहीं हो सकता, अब क्या लेने आए हो, क्यों तंकर रहे हो, सर, ऐसी बात नहीं है, सर, गल्ती मुझसे भी मेरी बहन से नहीं है, इसलिए प्लीज आप इनकार मत कीजिए, तुम मेरे पैर भी पकड़ोगे, तो भी मैं नहीं मानूंगा, ये शादिक कभी नहीं हो सकती, तुम इज़्जत से यहां से चले जाओ, सर, जरा सोचे न, इसमें मेरी बहन की कोई गल्ती नहीं है, वो, मैंने कहा न, हमें तुमसे कोई रिष्टा नहीं रखना, तुम्हारी भलाई इसी में है कि यहां से अफ़ा दिया था, अब आपने वो रिष्टा तोड़ी दिया, तो इसकी क्या जरुरत है, यह आप रख लीजे, यह मेरे प्यार की निशानी है, इसे मैं कभी वापस नहीं लूँगा, वैसे मैं उससे सच्चा प्यार करता हूँ, उसके सुभाव को देके मैं उसके और भी क केला ही हूँ, लेकिन आप भी मेरे जैसी है, मुझे बहुत कुछ हुई आप खुब धमाल मचेगा, सर लड़का लड़की दोनों राजी है, जी हाँ, क्या बात है, आज बहुत रोमांटिक मूर में लग रहे हो, वैसे तो कहते हो, मेरा फून बढ़ जाएगा, मेरे पास ट नमस्ते, नमस्कार, क्रिश्नमोर्ती जी, आज इस तरफ कैसे आना हुआ, मेरे बेटे ने कुछ बत्तमीजी की है क्या आपके साथ, मेरे बेटी को टीवी में एंकरिंग का काम मिला है, इसलिए आये है, तुम नेना हो ना, कितनी बड़ी हो गई हो, क्या करती हो, बीसी मेरे बेटी भी, बीसी गोल्ड मेडलिस्ट है, ओ, बहुत अच्छा है, सर, शंकर का तो जीवन बरबाद हो गया, क्रिश्नमोर्ती जी, मैं बहुत पहले उसका अंतिम संस्कार करके उसका पिंडदान भी कर चुका हूँ, मैं उसे कब कब भुला चुका हूँ, उसके बारे म आप अंदर तो आएए, नहीं मैंण, मुझ में अंदर आने की हिम्मत नहीं है, आओ नैना, चलो, आएग थच्छ आर 9 तो मुझ मैं येंगत हुए, नहीं है ये बाद आएगञ हुए, नहीं है बादुए, हिएखब का इंग आपे नहीं करते है ठीक है भाई आपे चलो एहां से ठोड़ो एंसे किता है इस अ करें किव थेंक युष्ण रुभी थेंक्यू सार करना तुम है थे तूर कि अपार गष्ण एफ बीवे करना विदिया संस्थान के जो ओनर है योगानन जी का बेटा हूं मैं योगानन जी सर तो यह नो कौन थे बता नहीं सर मुझे कुछ नहीं पता सब असल में हुआ ये था कि ए तो क्या बख रहा है कौन है तेरा बाप मैं सच क्या रहूं मेडम वह ही मेरे पिता ची है रुकिये मैं आपको अपने माता- फोटो दिखाता हूँ, यह देखे. कौन है वे, तेरी माँ, कहां से चुराई ही तुने यह तस्वीर? जान अगर प्यारी है, तो जल्दी बता दे. मेरी माँ डेली इनुवसिटी में पढ़ती थी, तभी पिताजी से दोस्ती हो गए थी. यह बात जब दादी को पता चली, तुनों नों बहुत विरोध किया था. तब मेरी माँ ट्रेग्नेंट थी. जब यह बात मेरी दादी को पता चली, तुने शौक लगा, और उस दुनिया से चली गई. मेरे पैदा होने के बाद, मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई, तभी से मैं उन दूनों को ढूंड रहा हूँ. क्यों बे, तुझे मेरी जैदाद में हिस्सा चाहिए क्या, इसे काट डालो, पस इतनी से बात हुई थी सर, एक बर मुझे अपने पिताजी से बात करनी है, जी जी आप वाटर में चले जाएंगे, किसी को साथ भेज़ दो, तुम्हें अपने पिताजी से बात करनी है, हाँ बोलो न, आपका बेटा मुझे मिला है, सर, मेरा बेटा, ये तुम क्या कह रहा हूँ? पहले मैंने भी ये ही सोचा था, सर, जर आपनी यादाश्ट पस जोड डाली है, हालो, प्लीज टॉप दॉप दुकार, ये तुम क्या कह रहो, शंकर, मेरा बेटा, कॉलेज में आपको सरोजा यादा, सरोजा, हालो, सर, बात करेंगे न, उसे फोन दो, पिता जी, कैसे हुआ है? बेटा, तुम सरोजा के बेटे होना, ये बात मुझे अभी बता चली, अब तुम्हारी मम्मी कैसी है, मैंने तुम्हें बजपन से आज तग नहीं देखा, मा, मुझे मरने के लिए छोड़कर चली गए थे, पिताजी, ओ, तुम, तुम तो ठीक हो ना, बस जी रहा हो, पित सर, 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 शंकर, बड़े मुदद के बाद मुझे मेरा बीटा मिला है, अगर मेरी पत्नी को इसके बारे में पता चला, तो वो इसे मार डालेगी, उसे पता चल चुका है सर, आपके सालेने से मानने की कोशिश की थी सर, वक्त पर मैं वहाँ पहुँच गया नहीं तो, ऐसे यह बहुत पुराना स्टाइल है, आजो, अरे, भाभी बुला रही है यार, भाभी क्या हुआ, स्कूर्टी भी गड़ गई क्या आपकी, ए चीची, वह भैंको, वह कहा है, बाहर का है, अच्छा बाहर का है, पहले थी ऐसे बाहर जा जाके, कुछ से प्यार करके मुझे मंग आने के लिए, आप कोई नया गाने काने वाली है, हेलो, मैं गाना काऊंगी या डैंस करूंगी, उससे तुम्हें कोई मतलब नहीं है, शाम को ठीक 6 बजे उन्हें टीवी देखने को कहना बस, देखने के बाद मैं कहीं भी रहूंगी, वो मुझ से मिलने आही जाएंगे, सम पहले यह तो बताओ कि टीवे पर कौन सा प्रोग्राम आने वाला है, भावी ने तुम्हें कुछ नहीं बताया है, क्या, पहले देखो तुम, चलो, चलो, आवाज देज रखना, दर्शकों को मेरा नमस्कार, यह प्रोग्राम है प्यार के किस्सों का, प्यार करने वालों का ये नैना स्वागत करती है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम आपकी प्रतिभा को सब के सामने लाते हैं, पूरे संसार को दिखाने का प्रयास करते हैं, यही इस प्रोग्राम का मुख्य उद्देश है, इस हवते के वो प्रतिभाशाली व्यक्ती कौन ह मैं आप लोगों को बताती हूं जो एक लीटर पेटड में 150 किलोमीटर का आवरिज देता है हमारे देश के नामे हेला में इंजिनेर्स क्या कहते हैं आये सुनते हैं वेल मिस्टर शंकर तुम हिंदुस्तान की कमजोर आत्थे किस्थिती में देश के लिए एक महान व्यक्ति सावित होगे जो हाई स्कूल के पढ़ाई भी पूरी नहीं कर पाया ऐसे साधरन लड़के का ये कारणामा वाकई काबले तारिश है कि इंडियन एकॉनमी में बदलाव लाना है ऐसे में आप अपनी प्रतिभा को और निखारने की कोशिश करें यही हमारा उत्देश है हमारे प्रोग्राम की तरफ से और सारे देश्वासियों की तरफ से हम आपको बधाई देते हैं कौन है यार यह कि इस पार साजन इस पार धारे ने चल हो माझे किनारे किनारे ने चल येलो रेडियो पापा ने तोड़ दिया तार मने तुमारे लिए दुबारा बनाया है थांक्स कि नैना कि मुझे लगा था तुम प्यार का नाटक कर रही हो मामा की बातों से मैं बहुत कंफ्यूज हो गया था मैं अपने आप कोई भूल गया था नैना कुजरे हुए कल को भूलाना इतना असान नहीं होता मैं कि मैं अपनी बनाईवी बाइक को मैंने टीवी पर देखा उसे तुमने कप शूट किया अपनी बाइक मैंने अपने चीने अपने रिज में बनाई थी यह दुम्हारे लिए तुम्हारा साय hardship तो नांतार ही नहीं रख सकती चुन्हारा सुख हो या दुख हो उसमें मैं भी भराबर की हिसे-दार हो अब मैं क्या चाहती हूं बताओ है मैं वही पुराना शंकर चाहती हूं ग्ला वह कब का मर चुखा है कि लोगो मेरा शंकर कभी मर नहीं सकता तुम्हारी प्रतिवा जरूर एक दिन सबके सामने आएगी जो हो नहीं सकता उसे करने की क्यों कोशिश करें कि शंकर शंकर कोहां है मेरा बेटा वो यहां नहीं है कि दर के मारे तुमनें उसे कई छूपा दिया है क्या राहूल कि देखो टेंडर में तुमनें हमें माद दी ओके व बिजनेस था यह हमारा फैमिली मैटर है तुम दूर ही रहे ना यह आखरी बार कह रही हूं मेरे बेटी को इज़त से मुझे सौब दो उससे मुझे क्या मिलेगा मैं जानती थी तुम पैसों के लिए तो काम कर रहे हो पहले बता दिया होता दे दो उसे 20 लाख हैं अब यह 20 लाख एक रुपए हो गया है इसे लेकर अपने भाई के साथ चली जाओ है तू क्या समझता है यह मेरा बिजनेस है करोड़ों रुपए होकर भी कोई पूटी-कोडी दान ने करें वो भी कोई दौलत है क्या अगर तुम कोई खिलाडी हो तो मैं भी वह हूँ एक मामुली सा मेकानिक होकर तुझे इतना सारा गुरूर है मैं इस पूरे शेहर की रानी हुँ मुझे कितना गुरूर होगा तेरी भलाई इसी में है कि इस अनात को मेरे हवाले तुछ répond कर ना होगा वरना इस से में तो चील डालूंगी है अगर मेरे इलाके में आकर मुझे कोई डायलोग सुना कर जा रही हो ज़रा जवाब में तो सुलो जो मर्द मेरे सामने आख उठाता है मैं उसे उसी वक्त जवाब दे देता हूँ मेरे जीते जी तुम राहूल तक कभी नहीं बाँच पाओगी अगर उसके शरीप पर एक खरोच भी आई ना तो तुम्हारे सामराज्य को हाँ हाँ सुनिये जी अब संधी जी के घर जा रहे हैं ना तो ये शॉर्ट पेन कर कैसे जाएंगे देखने वाए क्या कहेंगे कुछ तो इजट का ख्याल रहे है लीजी इसे पहल लीजी आ ह twee कि लेक्षपण पांडे जी लक्षमन पांडे गोपाल प्रसाज जी किसको बुला रहे हो जी जाजी मामा को बिला रहा हूं कि नई उसे मैं क्यों बुलाऊंगा ऊसे मैं अपना बेटा मानता ही नहीं है लेकिन उसे भी अपनी बेयान की शादी में शामिल होने का ही मेरी सिर्फ एकी बेटी है मेरा उससे कोई लेना देनादा मेरा स्टूडेंट है वो इस शादी में आएगा वही हमारी इज्जत है अपनी संतान को ही अपना दुश्मन समझ बैठे हैं अब कलक्टर आया कंड़क्टर आया क्या फर्क पड़ता है सुनिये जी बैहन की शादी में उसका सगा भाई नहीं आएगा तो इसके दिल पर क्या गुजरेगी ऐसा मत किजिए जी मैं आपके सामने हाच चोड़ती हूं जी बेटी की शादी से बढ़कर इस वक्त तुम्हें उस बेटे की फिक्र हो रही है तो फिर मैं ही चला जाता हूं आप ऐसा नहीं कर सकते जी जाजी वह आपकी अवलाद है उसे आपको बुलाना ही चाहिए मैं शादी तभी करूंगी जब भाईया को बुला लीजिए ठीक है ठीक है बोल दूँगा मैं लेकिन वह यहां नहीं आएगा उसे मंदिर में बुला लूँगा शुक्र है मान तो तुम ही कहना तुम्हारे कहने से मना नहीं करेगा शंकर तेरी मा आई है क्या बात है मा बेटा कितना दुबला हो गया है तुम्हें क्या हुआ मैं तो एकदम ठीक हूं शकूंतला कैसी मा वो तो ठीक है तेरे पिताजी गुस्से में नर्जानित क्या कुछ कह गया तू उनकी बात का बुरा मत मान बेटा तू शान्त दिमाग से काम करके मेरे लिए चुप नहीं रह सकता हाँ बेटा शंकर बेटा मर गया है यह कहकर उन्होंने मेरा पिंड़ दान कर दिया उनसे क्या उमीद रखो मा मैं उनके लिए तो मैं कभी गमर चुका हूं यह बात छोड़ो मा कोई और बात करो यह शंकर अगर वो तुझे अपना बेटा नहीं समझते तो अपनी बेटी के शादी में तुझे बुलाने का नेउता देते क्या बता ना लेकिन शादी तो मंदिर में हो रही है तू उसे आशिरवात देने के लिए वहीं आ जाना आएगा न बेटा बता न बेटा अरे को बुरा नहीं मानते हैं अहां बेटा कि शंकर आ गया है अधिशे आपके न अ है कि कल मेरी बेटी की शादी है कि सुबहे दस बज़ के बीस मिनट में अशुब मोहरत है सबी रिष्टिदार भी आ रहे हैं डिस्ट्रिक कलेक्टर मेरा स्टुएंट है और वो भी आ रहा है जब वो वहाँ होगा तब तुम मता ना उनके जाने के बाद अगर मन किया तो आके खाना खाने जीजा जी यह कौन सा तरीका है शादी में बुलाओंगा ऐसा बोला था यह तरीका है बुलाने का बेहन के शादी में भाई को ऐसे बुलाया जाता है क्या इस तरह से अपने बच्ची का कोई भी बाप अपमान करता है क्या बताए यह बगवान मेरे बच्ची को किस गुणा की देखो को निमा तुम्हारे बेटे को अपरी बेटी की शादी का लियोता देने आया हूँ मैं लेकिन इससे सामने देखते ही इसकी सारी पुरानी हरकते मुझे याद आती है वो मैं बरदाश्ट नहीं कर सकता इसको मैं आखिर क्यों बुलाओ बस भी किजिये जी मेरे बच्चे की भी कोई इजट है देख बिटा अब ये तेरी माह तुछ से कह रही है इस शादी में तू नहीं आएगा और तू आ भी गया तो ये सब के सामने तुझे बेहिज़त करेंगे पैदाशी आदते चिता के लाते जाती है भगवान भी उसे भाया अपनी बेटी की शादी में जितना भी खाना बने खुद बैटकर खा लेना अगर तुम्हें अपने बेटी की फिकर नहीं है तो क्या हुआ उसका मामा है ना शंकर हाई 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 नैना क्या बात है तुम्हें सुने की कहनों से इतना प्यार है मुझे नहीं पता था तुम ऐसा क्यों कह रही हो और नहीं तो क्या इतनी सारे लाद रखी है जैसे गहनों का कर रही हो इसलिए कहा ऐसा कुछ भी नहीं है पिताजी ने बड़े प्यार से यह गहने बनवा कर दिये हैं इसलिए यह सब पहने हैं समझी तुम्हारे भाईया ने भी तुम्हारे लिए तौफा भिजवाया है क्या भिजवाया है कि इसे से पिख भाई का दिया हुआ तो अफाही मत समझना इसमें तुम्हारे भाई का दिल है मामा जी क्या है बांजे शादी में धेर सारे वियाईपी लोग आया होंगे ना बहुत सारे आये हुए है आये हुए है हे भगवान हलो सर में कालेक्टर का पीए बूल रहा हूं साहब आ रहे है ना साहब आपसे बात करना चाहते है एक मिनिट नमस्ते विश्वराद बेटा तुम आ रहे हो ना नहीं मैं पी एम से मिलने के लिए दिली जा रहा हूं बहुत अर्जेंट काम के लिए है इसलिए मैं यह आपाऊंगा आप यह शुब काम खुशी से कीजिए मैं आने के बाद मिलता हूं कि आदी का मोहर तो पीटा जा रहा है कन्या को बुलाओ तुम लोग अब तक यहीं हो नीचे सब बुला रहे हैं चल बेटा बेटा तुमने अब तक कहने क्यों नहीं पहने पिता जी वछी ते रहे हैं जल्दी तैार करके से नीचे ले कर आओ पैदाजी मैं आपके आगया का पालन कर रही हूं बले ही आपको आपके बेटी की जरूरत ना हो लेकिन मुझे मेरे भाइया बहुत प्यारे हैं ॆ उसके लिए तो तेरे दिल में इजत है और मेरी अदमान है तो पिर मेरा यहां क्या काम सुनिये जी यह आपकी बेटी है यह मेरी बेटी नहीं है यह उस नालाइक की बहन है सुनिये जी सुनिये जी यह आप आखिर कैसे बाते कर रहे हैं देखो आज शादी का दिन है शादी हो जाने दो उस बारे में हम बात में बात करेंगे फिलहाल तो न कि मंगल शुत्र पहना हो और मैं जानता हूं तुछ पर क्या गुजर रही है अरे तेरा मामा हूं मैं अपने बेटे को बेटा नहीं समझते वो वो ना तो कभी किसी के बारे में सोचते हैं और ना तो तो सोचेंगे तू देखता जाँ शादी के मंड़ें पर जाकर कैसे तेरे बाप की बेंट बजाता हूं शाकुंतला सा कहला है कि मुझे उसकी बहुत यास आती है कह दूंगा कहें देंगे कि अरे शकुंतला मामा जी हमेशा खुश रहो तुम दोनों तुम लोग यहां बहुत हुशी हो रही है आजा हो जाओ शंकर देखना कौन आया है शकुंतला भाया शकुंतला भाया यहां पर यहां पर आ रहा है तुम लोग भाया हमारे लिए आपका अशिवाद बहुत सरूरी है भगवान तुम दोनों को सदा खुश रहे हैं मुझे लग रहा था मैं तुम्हें दुलन के रूप में नहीं देख सकूंगा लेकिन भगवान ने दिखा दिया यह क्या तुम हाँ नेना की हाथों से बिजवाई थी अपने तुम्हें बहुत प्यारा पते मिला है सच में यह तुम्हें बहुत खुश रखेगा लेकिन भाया को मत भूल जाना भाया ऐसी बात दुबारा मत करना कि यह लो लीजे ना और यह अच्छा तो अब हम चले हमें थोड़ा लेट हो रहा है थीक है इन्हें चोड़कर आओ जाओ जाओ मामा जी आप भी जाहिए ना जाहिए जाहिए है है अब अब वह यह ने दी है ऐसा क्यों कहा तुम्हें वह कोई यह ना कहें कि पहन की शादी में भाई ने कोई तौफ़ा नहीं दिया इसलिए मैं ने दे दिया उस दिन तुमने कहा था कि तुम उसे कुछ मांगना चाहती हो आज मैं तुमसे कहता हूं मांगो जो चाहिए मैं जो भी मांगोंगी दोगी क्या मुझे तुम चाहिए तुम्हारी नाम का मंगल सुत्र चाहिए मैं घर छोड़कर जा रहे हूं आज तक मैं आपके हर जुन को सहती रहे क्यूं पता है अपने बच्चों के भविश्य के बारे में सोचकर जिस दिन आपने मेरे बच्ची को बेईज़द करके इस घर से निकाला उसी दिन में मर गई थी आपके लिए तो मैक से सब कुछ है लेकिन दोसरों की भावनाओं को हमेशा अपने हिसाब किताब में रखकर ही तौला है वह आपको मुबारक हो आज से इस घर से मेरी सारे रिष्टे खत्म हो गए अब आपके इस विशाल घर से मैं एक भी छोटा सा तिन कभी नहीं लेकर जा रही हूं सब कुछ आपका है सत्या हरिष्चंद्र का भाई मतलब मेरा देवर फॉरेंस इंडिया आ रहा है अगर वो आ गया ना तो हम महल से सड़क पर आ जाएंगे तो भीर क्या करें उसके आने की बाद ही उसके बारे में सोचेंगे उस अनात को इस दुनिया से उठाना होगा उस मेकैनिक ने अपने पास रखा है जाकर उसे मार डालो पिछली बार जैसी गलती अभी नहीं होनी चाहिए ठीक हमें महल में राज करने के लिए उन दोनों की बली चड़ानी होगी लाले लाले रहलवशन झाल को बलाच हएए culture उसेया में अभी熱ान गा ह्ड जाल्ड़ करते है झेह सब्लिस औरे зовग प्रमड लग यह शुट कलिक तर कलो फडिम आप प्लिप अ प्रिंट इड्रे लिध इड्रण झाल बाल याँ अरूर शरा क्रेपज़ अरूर शरा करो भीच्छबिक जब प्रा जातला को सेनुटेंगए अरुटेंग आफ एकश्छार वंगगगगगगद अरूरा के एक अरा के एक उसादा दिए सिस्टेंग जयार हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो और गुर्अ बुर्बवाद़ tent भाल प्रप्ow holyग श्यौत बृट तो एक औरत नहीं राक्षे से है इसलिए तुझे भगवान अभी तक बांज रखा तुने मेरे बेटे की जान लेने की कोशिश की चीक करता है मैं तेरी चाहिए तू मेरी बीवी कहलाने के लाइगा आज से तू अपना रास्ता देंगा चली जा मेरे सामने से अपने भाई के स की अपने इसलिए मेरा बच्चा वाइं जिंदगी और मौत से लड़ रहा है डॉक्टर में भी जवाब दे दिया भगवान के लिए आप होस्पिटल चलिए मैंने कहा था ना सर ये नहीं आएंगे कहते हैं वक्त के साथ इंसान बदलता है मेरी नज़मेत आप इंसान ही नहीं हूँ मैंने मैं मैं थके साथ इंसा है मैंने मैंने साथ इंसान है मेरे चीता को आग देने के लिए तु जिंदा कहां बचेगा तुझे आज नहीं तो कल कोई गुंडा रोड पे बेरहमी से मार के फेक देगा या पुलिस वाले तुझे एंकाउंटर में मार देंगा वो दिन देखने के बाद ही मैं मरूंगा मार के बहुद देखने के लिए। हुआ हुआ है बटा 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 क्या हो बटा पापा है बटा आपा, बटा मुझे एतिन आपा? पापा मुझे देखने आयते नहीं समर करा, समर कर बैठना अराब से, ऐसे ही अभी जूस दो पिले आराम से अरे नहीं नहीं बैठो बैठो कैसे उतों यह लो यह लिजी सर्थ मेरे बेटी की जान बचाने का तुमापा कि नए मॉडल की बाइक बनाने के लिए पर्मिशन देने वाले कलेक्टर सहाब का यह जी सहाब का वारे डेलिगेट स्काफ और हमारे राज्यक के बेवेकानन विद्याले के संसाफ़क योगानन जी का और साथ साथ नए मॉडल की बाइक इजात करने वाले हमारे शहर के मान्ये संकर जीका और यहाँ पर पधाने हुए सभी गणमान्य आतित्यों का हम स्वागत करते हैं इस नए मॉडल की वाइक हमारे देश में एक दिन धूम मचाएगी और देश की आर्थी कि सुधी को सुधारने में मदद करेगी हमारी कमपनी में से शंकर के साथ लाइफ टाइम एग्रिमेंट करती है और उनसे आगरे करती है कि यहाँ पर आकर अपनी बात करें नमस्कार यह प्रदिभा मेरे मेरे अंदर यह मैं खुद नहीं जानता था इसे आपके सामने लाने वाली है और कोई नहीं बलकी मेरी नहना फैंक्स इस काम के लिए सबसे पहले मज़े प्रेडित किया आप नारायन शास्त्री जी ने जो मेरे पिता है उनके प्रोथान से ही मुझे में कुछ करने की जित पैदा हुई है आज जो यह इसत यह गौरव यह काम्या भी मुझे मिली है वो मैं अपने पिताजी के जर्णों में अर्पित करना चाहता हूं मैं जानता हूं कि मेरे पिता जी यहीं कहीं है पापा आप स्टेज पर आईये प्लीज पाप पाप कि प्रतिवा को मैं पैचान नहीं पाया बिटा मुझे माफ कर दें आप आप मुझसे माफी क्यों मांगते हैं पापा माफी तो मुझे मांगनी चाहिए मैं भी तो बच्पन से गल्तियां करता आ रहा हूं आज इतने सारे लोगों के बीच में आपने मुझे गल्य लगा लिया मेरे लिए यही बहुत है पापा आईयो उद्गाटन कीजे आईयो में में आपनी आईयो आईयो